जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, दीवाली वाले दिन रात को अपने तकिए के नीचे ये पांच चीज़ रख के सो जाना, उसी रात को माता काली आपके पास आएगी आपके हर काम करने और आपसे बातें करने। अगर आप चाहते हैं कि माँ काली आपके पास आए, आपको अपने दर्शन दे और आपसे बात करे और आप सभी भक्तों की परेशानियों का हल करे, ऐसा ही कुछ आप लोग चाहते हैं और अब आपका समय आ चुका है। जैसे कि आप सभी भक्तों को बताएं, बारह तारीख की दिवाली है, शुभ दीपावली बड़ी, ठीक है। और इसी समय आप सभी भक्तों को करेक्ट कितने बजे टाइम वाइम सब मैं कुछ आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी, जिस समय आपको ये कार्य करना है। यानी कि कार्य तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, अपने घर में ही करना है। जहाँ पे आप सोते हैं, जहाँ पे आपका रेगुलर सोने का स्थान है, उस जगह जब आप अपना तकिया लगाते हैं तो तकिए के नीचे आप लोगों को कुछ चीज़ें अपने रख के सोनी है। कैसे कैसे रखनी है सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भाई जितने भी काली माता के भक्त हैं उन सभी भक्तों के लिए उनकी शुभ घड़ी आ चुकी है। जैसे कि ग्यारह तारीख की छोटी दिवाली है और बारह तारीख की बड़ी दिवाली है। अब कुछ लोगों की यही तमन्ना मनोकामना होती है कि माँ काली उनके पास आए, उन्हें अपने दर्शन दे, उनसे बात करे, उनकी परेशानियों का हल करे। यही सब चीज़ें वो लोग सोचते हैं और वो कई भक्तों पर, तांत्रिकों पर, सब पर जाते आते रहते हैं, उनसे अपनी परेशानियां भी पूछते हैं, माँ तक जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो जो उनको पूजा पाठ बताई जाती है, उपाय बताए जाते हैं, वो सब कुछ करते हैं, उससे उनको कोई फ़ायदा नहीं पड़ता है। ठीक है, तो अब आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है और ना घबराने की ज़रूरत है। बस आप चाहते हैं कि माँ काली आपको दर्शन दे और माँ काली आपसे बात करे और माँ काली आपकी हर परेशानियाँ, हर समस्याओं का हल करे। तो अब आपको करना क्या है ये मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से सुने, वीडियो को एंड तक देखें, तभी आपकी समझ में आएगा, वरना आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। बारह नवंबर को, जैसे कि आप सभी भक्तों को पता है, आज दो तारीख हो गई, ओनली ऑन दस दिन रह गए हैं।
बारह नवंबर को आप लोगों को सोने से पहले ये कार्य करना होगा, ठीक है। शाम के समय जब बारह नवंबर को आप अपने घर में पूजा करेंगे, माँ काली के मंदिर में, जो मंदिर है आपके घर में, उसमें पूजा करेंगे, उसमें आपको क्या क्या चीज़ हैं जो रखनी है, ध्यान से सुने। चुटकी भर आपको काले तिल लेने, चुटकी भर आपको पीली सरसों लेनी है, ठीक है। ये दोनों चीज़ को एक साथ मिक्स कर लेना है, दो चीज़ हो गई। तीसरी चीज़ आपको एक जायफल लेना है, चौथी चीज़ आपको एक नींबू लेना है, पांचवी चीज़ आपको पाँच लौंग लेनी है। ये चीज़ आपको लेनी है जो मैंने अभी बता दी है। अब इन सब चीज़ों को एक साथ करके आपको अपने मंदिर में रख देनी है, ठीक है। समझ रहे हैं आप? अपने शाम के समय अपने घर के मंदिर में रख देना है और जब आप रात के समय सोएंगे अपने घर में तो आपको ये कार्य करेक्ट कितने बजे करना है? ग्यारह बजे आपको ये चीज़ें अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाना है। ग्यारह बजे, बारह बजे के आसपास माता काली आपके पास आएगी, ठीक है। तो कैसे, किस तरीके से रखनी है? जब आप ग्यारह बजे ही अपने तकिए के नीचे, जो तकिए के चार कोने होते हैं, उन चार कोनों में एक आपको नींबू रखना है, एक साइड में आपको जायफल रखना है और एक साइड में पीली सरसों रखनी है, एक साइड में आपको काले तिल रखने हैं, ठीक है। और बीच की साइड में आपको लौंग रखनी है। इस तरीके से कर करके आपको उसके ऊपर तकिया रख देना है। तकिया रख के आपको आराम से सो जाना है। ये चीज़ आपको करनी है अपने घर में, वो भी बारह तारीख को दीवाली वाले दिन। तो ग्यारह बजे आप ये कार्य करना स्टार्ट कर देना और आपको आंख बंद करके सो जाना है, कहीं कुछ नहीं ध्यान देना, बस माँ काली की तरफ ध्यान लगाए रखना अपना। ध्यान लगाओगे माँ काली की तरफ तो अपने आप ही आपको नींद आ जाएगी और हाथ जोड़ के आपको ये कार्य करके सो जाना है। जैसे ही आप लोग सो जाएंगे अपने तकिए के नीचे चीज़ रख के, तो रात को ही माता काली आपके पास आएगी आपसे बात करने के लिए, वो भी अपने ही रूप में, ठीक है। और आप अपनी परेशानियां माता को बता देना, आपकी परेशानियों का हल माता आपको स्वयं बताएंगी और आपसे बात करेंगी। और बस आपको डरना नहीं है, माँ काली है, माँ माँ के रूप में पूजोगे तो सदैव आपकी रक्षा करेगी, ठीक है। माँ समझोगे तो आपके हर कार्य करेगी, तो आपको डरना नहीं है सपने में बिल्कुल भी। माँ जैसे जैसे आपसे बात करेगी वैसे वैसे आप माँ से बात करते रहना, उन्हें अपनी परेशानियाँ बताना, उनका हल माँ काली आपको स्वयं बताएगी। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और खुश रहे परिवार।